Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम आपको Ladies Cap With Muffler वाली आपको बनाना सिखाएंगे और बहुत आसान तरीके से इसको बनाना सिखाएंगे। बहुत आसान, सबसे आसान तरीका है इसको बनाने का, जो मैं आज आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स, मैंने दो कलर में बनाई है, देखिए ये दो कलर में है, बहुत ही आरामदायक है। इसके साथ आपको चुन्नी की या शॉल की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ कैप पहन लीजिए और ये मफलर वाली कैप। मैंने ये ब्लू बेल का ऊल लिया, वर्धमान का, सौ ग्राम का ये होता है और इसमें सब कुछ लिखा हुआ है, आपको कितनी कौन सी नीडल यूज़ करना है, कैसे इसका नंबर लिखा हुआ है कि अगर कभी घट जाए तो आप इस नंबर से ले सकें। ये ऊल देखिए बहुत सॉफ्ट वूल होता है। ये देखिए फोर प्लाई वूल है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आप अपनी पसंद का कोई सा भी ऊल ले सकती हैं, आपको जो पसंद हो आप जो भी यूज़ करती हैं। बहुत सॉफ्ट वूल ये होता है। बच्चों के स्वेटर बनाइए, बड़ों के बनाइए, सभी के लिए ये बहुत परफेक्ट है। अपनी अपनी चॉइस आपको जो देखिए मैंने इसे मैंने कैप बनाई। अब देखिए इस कैप को मैंने कैसे बनाया। मैंने एक सौ बीस फंदे लिए और डबल बॉर्डर बनाया। फिर उसके बाद हमने ये पैटर्न डाला, design पैटर्न। देखिए इस तरह तीन सीधा एक उल्टा मैंने रखा, तीन सीधा एक उल्टा का बॉर्डर है ये। ये देखिए डबल है। डबल इसलिए किया कि आगे की तरफ थोड़ा मोटा रहता है तो अच्छा रहता है कैप में, सॉफ्ट सॉफ्टनेस आती है जिससे, और गर्म रहता है हमारा। इसकी देखिए चौड़ाई आठ इंच है, मैंने एक सौ बीस फंदे लिए थे। अगर आप ढीला बुनती हैं तो एक सौ दस फंदे लीजिए, मेरी बुनाई थोड़ी टाइट है। और मैंने इसके बाद बॉर्डर और पैटर्न, जहाँ तक मैंने पैटर्न डाला है ये आठ इंच तक, बॉर्डर को लेकर ये आठ इंच है। देखिए पैटर्न आठ आठ इंच तक पड़े हुए हैं। कोई सी भी design आप डालिए अपनी पसंद की। अगर ये design डालना है तो फ्रेंड्स आप कमेंट करिए, मैं इसी design को आपको बनाना सिखा दूँगी। देखिए उसके बाद मैंने घटाया है, आठ इंच के बाद मैंने घटाया चार जगह से, तीन का एक, तीन का एक चोटी बनाते हुए किया है। चार फन चार जगह में मैंने फंदों को बांट लिया है। एक सौ बीस थे तो तीस तीस पर आराम से हो गया ये। उसके बाद जब ये हमने घटाया है, तीन का एक, तीन का एक किया है, तो ये तकरीबन साढ़े नौ इंचेस ज़्यादा हो गया और पंद्रह फंदे बचे, तो मैंने उसको सुई से नीडल की सहायता से सब एक में लेकर के इसको हमने सिल दिया एक ही नीडल में। और सिलने के बाद फिर हमने यहाँ तक सिलाई कर दी जहाँ तक मैंने पैटर्न डाले थे।
उतना छोड़ दिया और जहाँ तक मैंने घटाया था सिर्फ उतना ही सिलाई की सुई से ये पूरा मैंने खुला रखा, क्योंकि हमको मफलर बना करके देखिए मफलर मैंने बनाया। मफलर में भी हमने पांच सीधा एक उल्टा ये पैटर्न डाला और मैंने मफलर में भी सौ फंदे रखे। सौ फंदे रखे मैंने इसलिए रखे, मैं चाहती तो पचास फंदे में भी बन जाता, लेकिन मुझे डबल रखना था इसको, तो मैंने सौ फंदे रखे। सौ फंदे रख करके मैंने देखिए इस देखिए इस तरह हमको डबल कर देना था। मैंने डबल से करके सिलाई कर दी ताकि ये हमको और भी ज़्यादा आराम पहुंचा सके ठंड में, और गर्दन पर भी हमारे शोल्डर पर भी ये सॉफ्टनेस रहे, गर्म रहे शोल्डर हमारा। देखिए इस तरह मैंने पैटर्न डाले, दस दस की दस लाइन ग्रीन उसकी है, पिंक की, और दस लाइन मेरी ब्लू की है। इस तरह मैंने नीचे की साइड ये धारियाँ डाली उस और ये बनाया क्रोशिया से। क्रोशिया बनाने के बाद इस तरह मैंने इसको लटका दिया, जिसको लटकन भी बोलते हैं, पप्पम भी बोलते हैं। आपकी तरफ क्या बोलते हैं फ्रेंड बताइएगा। इसके बाद कुछ दूरी मैंने एक और पैटर्न डाला और इसको देखिए ये कैप में अटैच किया मैंने, सीधा सीधा बिल्कुल मफलर मैंने बिल्कुल सीधा बनाया, दो मीटर का, दो मीटर मैंने इसकी लंबाई रखी मफलर, मफलर की पूरी लंबाई दो मीटर। इसके बाद मैंने जब इसको अटैच किया है तो अटैच करते वक्त सिर्फ हमको ध्यान रखना है कि हमको अपने लेफ़्ट साइड कितना रखना है। ये देखिए लेफ़्ट साइड है, कितना मफलर हमको रखना है, और राइट साइड, लेफ़्ट साइड का छोटा होता है, राइट साइड का बड़ा होता है। मैं अभी आपको मेजरमेंट करके बताऊंगी कि हमने राइट साइड कितना रखा है और लेफ़्ट साइड कितना रखा है। मैंने दोनों तरफ एक जैसी design बनाई है। इसके बाद देखिए मैंने कैप को इसमें अटैच कर दिया है। कैप को अटैच करने से पहले हमको नापना होता है। और देखिए कैप मैंने मैंने अटैच की है, देखिए बिल्कुल सीधा हमारा मफलर बना था, मैंने कहीं से घटाया नहीं बढ़ाया नहीं। कुछ लोग जो हैं इसको घटाते हैं और बढ़ाते हैं किस तरह, मैंने कुछ नहीं, बिल्कुल सीधा मफलर बनाया। देखिए यहाँ से यहाँ तक की लंबाई मैं बता देती हूँ, ये लेफ़्ट साइड का है। देखिए इतना ही ज़्यादा बड़ा नहीं है, हमको अट्ठारह इंच लग रहा है। वैसे मैं आपको नाप को दिखाती हूँ कितना है ये। देखिए यहाँ से इसको मेजरमेंट लेंगे इसका। फ्रेंड्स इस कैप को बनाने में 350 ग्राम ऊन लगे हैं, क्योंकि मैंने डबल कर दिया मफलर को, वरना और कम लगते। अट्ठारह इंच है ये, एटीन इंचेस। यहाँ से फिर हमने कैप को जोड़ा है, कैप को रखकर सीधे सीधे देखिए कि अब ये कैप जब हमने जहाँ से जोड़ी है, मैं उसका भी मेजरमेंट बता देती हूँ आपको। देखिए यहाँ से ये जहाँ से मैंने कैप को जोड़ा है, देखिए सीधा सीधा बिल्कुल कैप के पास हमने ये मफलर पूरा हमने अटैच कर दिया है नीडल की सहायता से। इसकी देखिए साढ़े तेरह इंच है ये कैप की पूरी लेंथ हमारी। इसके बाद देखिए अभी ये मैं, मैंने दो मीटर बनाया था, जिसमें से साढ़े तेरह इंच और अट्ठारह इंच इधर गया। इसके बाद जो भी मेरा बचा है देखिए राइट साइड है ये। राइट साइड मैंने कितना लंबा इसको बनाया है देखिए, ये इतना बचा है, दो मीटर पूरा पूरा मैंने बनाया था। लंबा है ये, अच्छा खासा लंबा है। और चौड़ाई भी मैंने अच्छी रखी है, सौ फंदे डाले थे, पचास पचास की दोनों तरफ आ गया है। तकरीबन देखिए चालीस इंच से ज़्यादा है, इकतालीस इंच। ये इस, इस तरह मैंने कर, देखिए जोड़ दिया, मैंने डबल कर दिया यहाँ से। इस तरह मेरा कैप वाली मफलर वाली कैप तैयार है, Ladies Cap. देखिए ये इस तरह ये इसका लुक आया है। देखिए फ्रेंड्स, और बहुत आसान तरीका मैंने बताया आपको, चाहे आप क्रोशिया से बनाइए या सिलाइयों से बनाइए, दोनों तरह से आपकी पसंद, आप दोनों तरह से बना सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह नई नई चीज़ें सीखने के लिए, आसान इस ट्रिक्स और टिप्स जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अपने दोस्तों में ग्रुप में शेयर कीजिए। Thank you friends. देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह हमको इसको इस तरह पहनना होगा, जो सामने हमारे एकदम बिल्कुल बराबर पट्टियाँ आ जाएंगी। देखिए इस तरह पहनने पर दोनों सामने बराबर लगेगा। ये कैप है। फ्रेंड्स, आप ज़रूर बताइएगा आपको ये कैप बनाने का तरीका कैसा लगा। Thank you friend for watching. बहुत बहुत शुक्रिया।